हर देश के पास अलग तरह का सामर्त होता है, किसी के पास प्राकृतिक संसाधन होते हैं, कोई खनीच से संपन्ध होता है, तो किसी के पास लंबे समुद्रतर्ट की ताकत होती है, लेकिन इस सामर्त का उप्योग करने के लिए, जिस सबसे बड़ी ताकत के आवशक्ता होती हैं, वो होती है हमारी युवाशक्ति, युवाशक्ति जितनी जादा मजबूत होगी, देश उतना जादा विकास करेगा। आज भारत अपने युवाओं को स्कीलिंग और एजुकेशन के द्वारा नए अवसरों का लाब उठाने के लिए तैयार कर रहा है। बविष्य की आधुनिक जरुरुत्तों को देखते हुए, देश में आधुनिक राष्ट्रिय शिक्षा नीती लागू की जा रही है। देश में बड़ी संख्या में नए मेडिकल कॉलेज, आई आई टी, आई आएम या ट्रीपल आई टी जैसे कौशल विकास हमस्तान खोले गए है। करोडो युवाओं को प्रदान मंत्री कौशल विकास युजना के तहर ट्रेनिंग दी गई है। हमारे देश में करोडो कारिगर अपने पारंपारिक व्यवसावें के माद्यम से आजी विकास चलाते हैं। ऐसे विश्वकर्मा कारिगरो उनके लिए पी-म विश्वकर्मा युजना भी शुरू की गई है। आज तकनिक के दौर में सब कुछ तेजी से बदल रहा है। इसलिए हर किसी को अपने हूनर और ग्यान को अपडेट करते रहना होगा। तकनिक के लिए 2 mínimo2 जस पहाद고 करो किसी को युझनेंन यूद्वकर्मा युझन में कुछ एन है करते हैं। ऐसway इस-ट समय कहएhair को अपना हम विएवरो